तो बिहार राज्य में कार्यरत संविदा नियोजित आउटसोर्स एवं दैनिक कर्मचारी साथियों, आपका एक बार फिर चैनल पर स्वागत और हार्दिक अभिनंदन करते हैं। दोस्तों, एक बार फिर आपको हम बता देना चाहते हैं कि जो वायरल खबर है कि कैबिनेट में ग्राम कचहरी सचिव न्याय मित्र सहित बिहार के तमाम आउटसोर्स कर्मी, दैनिक कर्मी और संविदा कर्मियों का वेतन वृद्धि होगा, इसकी सच्चाई आज हमने जानी है और बिहार सरकार से हमको फेस टू फेस वार्ता हुआ है और सारी जानकारी हम आपको मुहैया करने जा रहे हैं। उससे पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो दोस्तों आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। दोस्तों आप सभी को जो है कि वेतन वृद्धि का बेसब्री से इंतजार है। आप सभी लोग जो है कि जानते हैं कि आप लोगों का वेतन वृद्धि होने वाला है और इस चीज़ को लेकर आए दिन जो है कि सोशल मीडिया पर खबरें वायरल हो रही है, जिसमें बताया जा रहा है कि आज कैबिनेट की बैठक हुई और आज इतने प्रस्ताव पारित हुए। इसके पीछे की सच्चाई आप जानेंगे तो आप हतप्रभ हो जाएंगे। आपको बता देना चाहते हैं कि इस हफ्ते क्या इस महीने जो है कि एक ही कैबिनेट की बैठक होने वाली है और वह बैठक 14 नवंबर 2024 को जो है कि होने जा रही है। इस बैठक के बारे में भी सोशल मीडिया पर खबरें जो है कि वायरल हो रही है, जिसमें बताया जा रहा है कि संविदा कर्मी, आउटसोर्स कर्मी, दैनिक कर्मियों का वेतन वृद्धि होने वाला है और इसको जो है कि लगातार वायरल करने का काम कुछ लोग कर रहे हैं। इसके पीछे की सच्चाई जानने हेतु हमने बिहार सरकार से संपर्क स्थापित किया। हमको क्या जानकारी मिली, क्या सचमुच संविदा कर्मी, आउटसोर्स कर्मी, दैनिक कर्मियों का वेतन वृद्धि होगा, इसकी पूरी जानकारी हम आपको मुहैया करेंगे। उससे पहले आपको बता दें कि बिहार सरकार का जो कार्यक्रम है, बिहार सरकार जो संविदा कर्मी, आउटसोर्स कर्मी, दैनिक कर्मियों का वेतन वृद्धि करने का जो प्रस्ताव लाई थी, जिसके तहत जो है कि विकास आयुक्त को इसकी जिम्मेवारी सौंपी गई थी और उसके अनुसार विकास आयुक्त ने तमाम संविदा कर्मी और जो है कि कर्मियों का वेतन वृद्धि किया, किंतु बहुत सारे साथी हमारे जो हैं जिनमें जो है कि छोटे छोटे पदों पर कार्य करने वाले आउटसोर्स के कर्मी, दैनिक कर्मी और संविदा कर्मी हैं, जिनको जो है कि दरकिनार कर नीतीश कुमार की सरकार ने अब तक उनके मानदेय में किसी प्रकार की बढ़ोतरी या वृद्धि नहीं किया है। यह सीधा एक पक्षपात का मामला प्रतीत हो रहा है, जिसमें बड़े संविदा कर्मी और कुछ चुनिंदा संविदा कर्मियों के वेतन तो वृद्धि कर दिए गए, किंतु बाकी लोगों को जो है कि उनके हाल पर छोड़ दिया गया और उसी में वे लोग प्रताड़ना महसूस कर रहे हैं और प्रताड़ित हो रहे हैं। किंतु बिहार सरकार के कानों तक जू रेंग नहीं रेंग रही है और बिहार सरकार अपने एक तरफा मिशन और जो है कि मनमानी रवैये के परिचायक बनकर कुछ संविदा कर्मियों का वेतन वृद्धि कर चुकी है। अब रही बात जो लोग इंतजार में हैं क्या सचमुच चौदह नवंबर को उनका वेतन बढ़ने वाला है, जो लोग बता रहे हैं और सोशल मीडिया पर खबरें वायरल करके बता रहे हैं कि इस रोज़ जो है कि महत्वपूर्ण प्रस्तावों को मंजूरी मिलेगी, इसके पीछे की सच्चाई हम जान चुके हैं, जो हम आगे आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि किसी भी सरकार का जो कैबिनेट होता है वह जो है कि समय समय पर, यानी कि आठ रोज पर एक रोज जो है कि बिहार कैबिनेट की बैठक होती है, जिसमें महत्वपूर्ण निर्णय लिए जाते हैं, जिसमें बहुत ही कल्याणकारी योजनाएं जो सरकार चलाती है, कार्यक्रम चलाती है, लाभप्रद कार्यक्रम और योजनाओं के संबंध में राशि का आवंटन, विभिन्न जो है कि नियम और नियमावलियों में संशोधन करने का काम बिहार सरकार करती है। किंतु यह एक लिमिट कार्यक्रम होता है जो प्रत्येक आठ रोज पर होता है और इसी को आधार बनाकर कुछ लोग कहने लगते हैं कि बिहार सरकार इस कैबिनेट में जो है कि संविदा कर्मियों का वेतन वृद्धि करेगी, उनके जो है कि पक्ष में फैसले लेगी, जिससे संविदा कर्मी उत्साहित हो जाते हैं और उत्साहित होकर लगातार जो है कि कैबिनेट के फैसले के इंतजार में लगे रहते हैं और जब फैसला आता है तो स्थिति वहीं ढाक के तीन पात, जो और संविदा कर्मी डीमोटिवेट होकर जो है कि वीडियो को देखना छोड़ देते हैं और जो है कि तरह तरह के कमेंट जो है कि चैनल पर आकर करने लगते हैं। ऐसा इसलिए होता है कि कुछ लोग लगातार संविदा कर्मियों को जो है कि मूर्ख समझते हैं और उनको जो है कि बेवकूफ़ बनाने का काम करते हैं। हमने जो है कि आगामी चौदह नवंबर के संविदा कर्मियों के पक्ष में लिए जाने वाले निर्णय के संबंध में जो है कि सरकार के प्रमुख सचिव एस सिद्धार्थ के कार्यालय से हमारे सूत्रों ने संपर्क स्थापित किया, जहां से स्पष्ट जानकारी मुहैया की गई कि 14 नवंबर को कुछ भी संविदा कर्मी आउटसोर्स कर्मी के पक्ष में नहीं होने जा रहा है। इसलिए जो है कि बेवजह इंतजार से कोई लाभ नहीं।